Straight case blood relation, इसको समझने के लिए हमने पिछले वीडियोस में आपसे कहा था कि अपने आप को रेफरेंस मान लें और उसी अनुसार रिलेशनशिप्स को समझें। तो उम्मीद है आपने वो वीडियो देखी होगी, उस बेसिस पे मैं ये वीडियो समझा रहा हूँ। तो स्ट्रेट केस में क्वेश्चंस ये होते हैं, या तो मैं किसी से कहता हूँ कि आप मेरे क्या लगते हो, या मैं एक पिक्चर की तरफ देख के किसी से कहता हूँ। तो <clears throat> यहाँ पे मैं पिक्चर की तरफ देख के कह रहा हूँ, एक लड़की, girl looking at a picture says to a person, एक आदमी से कह रहा है, right, she is the only daughter of my mother. तो जब मैं ओनली इस तरह के क्वेश्चन जब आए कि only daughter of the sister of my mother whatever, तो हम हमेशा पीछे से शुरुआत करेंगे, राइट। तो सेंटेंस को आप पीछे से देखना शुरू कीजिए। My mother is my mother, my mother's daughter can be my sister, but since only word है तो my sister का तो कोई चांस ही नहीं है, तो मतलब क्या हो गया, then the answer is me only, यानी कि गर्ल अपने पिक्चर की तरफ ही देख रही है। क्लियर और not, right? Girl एक और पिक्चर की तरफ देख रही है और वही सेंटेंस और दूसरा सेंटेंस दोहराती है उस पर्सन से, she is the only daughter of the husband of my mother. तो only daughter of the husband of my mother. अब मैं सेंटेंस को और बढ़ा रहा हूँ, कॉम्प्लेक्स की तरफ बढ़ रहा हूँ, राइट, लेकिन हम उस चीज़ को, थ्रेड को हम छोड़ नहीं रहे। अगेन my mother, पीछे से शुरुआत करते हैं, my mother, husband of my mother, my father, daughter of my father, क्या क्या होगा, my sister. Only है वर्ड, तो अगर ओनली वर्ड है तो ऑब्वियस ही बात है कोई सिस्टर तो है नहीं, तो इसमें भी आंसर वो अपने आप को ही देख रही है पिक्चर में। मैंने दो एग्जाम्पल बताए, दोनों में आंसर सेम ही है, क्लियर, लेकिन कहने का तरीका, और इस तरह से ही क्वेश्चंस दी जाती है, क्लियर। हमेशा हम पीछे से शुरुआत करेंगे, राइट। ये मैं एक ही आंसर इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। तीसरा, एक और पिक्चर की तरफ देख के, girl looking at a picture says to a person, she is the only daughter of the son of my paternal grandfather. यहां पे मैंने वर्ड पैटर्नल यानी कि फादर साइड से लिख दिया है। हिंदी में अगर पैटर्नल ग्रैंडफादर को हम क्या कहते हैं, दादाजी कहते हैं, right. My paternal grandfather, मेरे दादाजी। Son of my paternal grandfather, मेरे father. Daughter of my father, मेरा my sister. Only word है तो again the answer is me. तीनों क्वेश्चन का आंसर एक ही है, लेकिन हमने सेंटेंस को चेंज कर दिया है और तीनों में एक ही चीज़ मैंने अपनाया है। पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस में हमेशा पीछे से शुरुआत करेंगे, सेंटेंस के पीछे से शुरुआत करेंगे और बड़ी आसानी से हो जाएगी। अगर यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैं ग्रैंडफादर लिखता, she is the only daughter of the son of my grandfather, तो ये सेंटेंस कुछ एम्बिग्विटी आ सकती थी, राइट। ग्रैंडफादर क्या पैटर्नल ग्रैंडफादर है कि मैटरनल ग्रैंडफादर है, राइट, हम कह नहीं सकते हैं, राइट। तो उस एम्बिग्विटी को हटाने के लिए मैंने यहाँ पे एक वर्ड पैटर्नल दे दिया है, राइट। एम्बिग्विटी में एक ऑप्शंस हमेशा can not be determined रहता ही रहता है, तो उस चीज़ को आप हमेशा ऑप्शंस में देख लीजिएगा, राइट। एक और एग्जाम्पल मैं देता हूँ in the next video, try to crack.